Good morning dear student, I doctor Satish Mewada. हम लोग आज डिस्कस करेंगे अकाउंटिंग के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर, ठीक है। और इस, इसके क्वेश्चंस न्यूमेरिकल एग्जाम में आते हैं और स्टूडेंट इसको छोड़ के आ जाते हैं, लेकिन ये बहुत इजी टॉपिक है। मैं इसको एक बहुत इजी फॉर्मूले के थ्रू आपको डिस्क्राइब करता हूँ। सबसे पहले हमें ये चार्ट को समझना होगा। ये चार्ट क्या है? ये चार्ट जो है, ये जो इनकम स्टेटमेंट है, ये बहुत जगह काम आएगा आपको, ठीक है। तो हम इसको समझते हैं। तो इनकम स्टेटमेंट ऐसे होता है कि साल भर में जो हमारी सेल्स हुई है उसमें से हम वेरिएबल कॉस्ट माइनस करेंगे। एक कंपनी में स्टूडेंट्स, बिल्कुल मेरी इस बात को बिल्कुल माइंड में रख लीजिएगा, एक कंपनी में दो तरह की कॉस्ट लगती है। कॉस्ट मतलब दो तरह की लागत लगती है, कॉस्ट लगती है, ठीक है, या दो तरह के खर्चे होते हैं। तो पहला खर्चा जो होता है वेरिएबल कॉस्ट होता है, पहला जो खर्चा होता है वेरिएबल कॉस्ट, और दूसरा जो खर्चा होता है कंपनी वो होता है फिक्स्ड कॉस्ट, ठीक है। वेरिएबल का मतलब होता है जो बार बार चेंज होती रहती है, ठीक है, और फिक्स्ड का मतलब जो फिक्स होती रहती है। एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ मैं कि फिक्स कॉस्ट मतलब आपकी बिल्डिंग का किराया, एक बिल्डिंग का किराया जो है वो फिक्स है कि भाई दस हज़ार रुपये मंथ या वन लाख रुपीज़ पर मंथ, ठीक है, या एम्प्लॉय की सैलरी, या ठीक है, समझ गए, ये फिक्स होता है। वेरिएबल कॉस्ट वो होती है जो चेंज होती रहती है। जैसे हम लोग इस, इस महीने हमने बीस हज़ार का सामान खरीदा, अगले महीने हम पच्चीस का खरीदेंगे, ठीक है, या हमने इस महीने हम, ठीक है, हमने इतने एक्सपेंसेस करे, अगले महीने हमारे चेंज हो जाएंगे। तो वेरिएबल कॉस्ट मतलब जो चेंज होती रहती है बार बार, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस चार्ट को हम अपने माइंड में फिट करेंगे कि सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस की, वेरिएबल कॉस्ट मतलब जो चेंज होती रहती है कॉस्ट, ठीक है। तो कंट्रीब्यूशन आ गया। कंट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है sir? What is contribution? Contribution का मतलब होता है हमारा मुनाफा। हमें इतने का सामान बेचा, वो लाए थे इतने का, तो हमें इतना पड़ गया, ठीक है। मैक्सिमम दुकानदार वो है बस इन तीन चीज़ों की फॉलो करता है और ये बाकी सब भूल जाता है, लेकिन हमें इन्हें भी फॉलो करना है, ठीक है। सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस की तो कंट्रीब्यूशन आया। कंट्रीब्यूशन का मतलब, what is contribution? Contribution का मतलब हमारा एक मोटा मोटा मुनाफा, ठीक है। अब इसमें से हम माइनस करेंगे fix cost. Fix cost minus करेंगे तो हमारा आ जाएगा profit before interest and tax, इसे पीबीआईटी कहते हैं। ध्यान रखना एग्जाम में पीबीआईटी का मतलब क्या होता है, profit before interest and tax. Before मतलब पहले, बिफोर का मतलब क्या होता है पहले, इंटरेस्ट मतलब बैंक का ब्याज और सरकार को टैक्स देने से पहले प्रॉफिट आया हमारा। इसे ईबीआईटी भी कहते हैं, earning before interest and tax, ठीक है। अर्निंग मतलब अर्निंग और प्रॉफिट एक ही चीज होता है, ठीक है। अब हमने ये बिफोर है, बिफोर है तो हम इसे आफ्टर बना दें, मतलब हम बैंक का ब्याज ही भर दें और सरकार को टैक्स भी दे दें। तो देखिए हम पीबीआईटी में से पहले आई माइनस करेंगे, तो पीबीआईटी में से आई माइनस करा तो क्या बचा, पी।
बी आई माइनस हो गया, आई मतलब बैंक का ब्याज हमने भर दिया, तो हमारा आया पी प्रॉफिट बिफोर टैक्स, मतलब सरकार को टैक्स देने से पहले हमारे पास प्रॉफिट है। अब हम सरकार को टैक्स दे देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, पी ए टी या E A T, profit after tax या अर्निंग आफ्टर टैक्स। स्टूडेंट इस चार्ट को माइंड में फिट कर लीजिए, सारे फॉर्मूले मैं इसी से बनाऊंगा, ठीक है। मैं एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ कि सपोज मान लीजिए हमारी एक लाख की सेल हुई, जो एक लाख की सेल हुई है, वन लाख की सेल हुई है, उसको हमने उसकी वेरिएबल कॉस्ट मान लीजिए फोर्टी थाउजेंड थी, ठीक है। तो हमारा मोटा मोटा मुनाफा कितना आ गया सर, सिक्सटी थाउजेंड। मैं कहता हूँ हमारा पर मंथ जो फिक्स कॉस्ट है, एक एग्जांपल कि हमारी जो पर मंथ बिल्डिंग का किराया है वो बीस हज़ार रुपये जा रहा है, तो हमारा कितना आ गया, साठ में से बीस गए, सिक्सटी माइनस ट्वेंटी तो फोर्टी थाउजेंड। फोर्टी थाउजेंड का हमारा profit before interest and tax. हमारा पर मंथ बैंक का ब्याज है वो टेन थाउजेंड जाता है, ये सब सपोज किया है मैंने, ठीक है, एक एग्जाम्पल लिया है। फोर्टी में से टेन गए तो सर थर्टी थाउजेंड का हमारा आया है। अब मैं कहता हूँ इसका फिफ्टी परसेंट सरकार को टैक्स जाता है, तो फिफ्टी परसेंट तीस हज़ार का पचास परसेंट क्या होता है, फिफ्टी सर पंद्रह हज़ार रुपये। तो हमारा कितना प्रॉफिट आया लास्ट में, पंद्रह हज़ार। देखिए कुछ दुकानदार जो होते हैं या कुछ बिजनेसमैन जो होते हैं वो यहाँ आके एंड हो जाते हैं, उसको लगता है कि मैं वन लाख की सेल करी और जो सेल करी है वो मैं सामान लाया था चालीस हज़ार का तो साठ हज़ार रुपये कमा ली। नहीं, आपका लास्ट सब कुछ कितना बचा, सिर्फ एक लाख का आप सेल किया तो फिफ्टीन थाउजेंड आपके हाथ आए। इसको आप माइंड में फिट कर लीजिए। कैसे सर, सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट गया तो कंट्रीब्यूशन आया, contribution, what is contribution sir, मेरा मोटा मोटा मार्जिन। फिर सर मैं इसमें से फिक्स कॉस्ट माइनस की तो सर मेरा पी बी I T आया। पी बी I T में सर पहले मैं आई माइनस कर दूंगा, इंटरेस्ट, मेरा बैंक का ब्याज माइनस कर दूंगा और मेरा सरकार को टैक्स, ये सब माइनस करने के बाद यह आया। अब, अब हमारे एग्जाम में इन तीनों में से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, या तो PV Ratio या Break even point या margin of safety या सेल्स रिक्वायर्ड, ये चारों पूछे जाएंगे। इसके फॉर्मूले ये लिखे हुए हैं, ठीक है, <clears throat> अंडरस्टैंड। PV Ratio का मतलब क्या होता है, प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो, मतलब प्रॉफिट वॉल्यूम, वॉल्यूम का मतलब होता है कि एक कि, किस दर से आपने प्रॉफिट कमाया, कितना प्रॉफिट है आपका, तो प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो, ठीक है। मतलब ये पंद्रह हज़ार रुपये जो आपने कमाए हैं इसका वॉल्यूम क्या है, कितना परसेंट है आपकी, आपकी सेल्स का, या आपने कितना प्रतिशत हर, बोलते हैं ना कि यार पचास परसेंट मुझे प्रॉफिट हो रहा है हर साल, तो वो यही बताएगा कितने परसेंट प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। Break even point क्या होता है, <clears throat> देखिए Break even point क्या होता है, एक ऐसा पॉइंट होता है जो ये शो करता है कि आपकी कंपनी ना प्रॉफिट में है ना लॉस में है, ठीक है। Break even point वो पॉइंट होता है जहाँ जो पॉइंट ये शो करता है कि आपकी कंपनी ना प्रॉफिट है ना लॉस है, ठीक है। जब <clears throat> मान लीजिए कि आप लगातार लॉस में जा रहे हैं, तो वो कंपनी क्या है, Break even point निकालती है, ठीक है। वो कैसे मैं आगे बताऊंगा। margin of safety का मतलब क्या होता है कि अब मार्जिन का मतलब क्या होता है, ये मार्जिन कि कितना of safety, margin of safety का मतलब आपने मुनाफा कितना कमाया, ठीक है। इसका फॉर्मूला होता है total sales minus break even sales. ये सब क्या होते हैं मैं वन बाय वन बता दूंगा। एक चौथा आता है सेल्स रिक्वायर्ड। उसने कहा कि अगर आपको पचास हज़ार प्रॉफिट कमाना है इस साल, जैसे मैंने कितना कमाया अभी पंद्रह हज़ार, ठीक है, पंद्रह हज़ार कमाया, तो वो कह रहा है मुझे अगर पचास हज़ार कमाना है तो कितनी सेल्स करनी पड़ेगी, सेल्स रिक्वायर्ड, तो उसका फॉर्मूला है। हम वन बाय वन समझते हैं, ठीक है। अब एग्जाम में क्या होगा, मैंने चार्ट क्यों बताया, एग्जाम में क्या होगा कि आपको ये सपोज हम PV Ratio से चालू होते हैं, ठीक है, PV Ratio से स्टार्ट होते हैं हम लोग, ठीक है। अब <clears throat> समझ लीजिए कि PV Ratio का उन्हें क्वेश्चन दिया है, एक क्वेश्चन एग्जाम में आया है कि find out PV ratio, find out PV ratio, ठीक है। उसने कहा PV Ratio आप फाइंड आउट करो, ठीक है, इस साइड दिख नहीं रहा होगा आपको, ठीक है। अब PV Ratio का फॉर्मूला है contribution upon sales into hundred, ठीक है। कंट्रीब्यूशन कितना है हमारा, हम इसी को एग्जांपल ले लेते हैं, कंट्रीब्यूशन है हमारा साठ हज़ार, ठीक है। वो कह रहा है कंट्रीब्यूशन आपका साठ हज़ार इंटू हंड्रेड फॉर्मूले में है, और सेल्स कितनी है आपकी वन लाख, ठीक है। तो इसको हम करते हैं वन वन टू टू, ठीक है। ये हमने सब काटा तो हमारा बचा सिक्सटी, साठ परसेंट। कितनी है हमारा प्रॉफिट वॉल्यूम कितना है, हमने साठ प्रतिशत की दर से प्रॉफिट कमाया है, ठीक है। वो कितना प्रतिशत है हमारा, PV Ratio कितना आया, PV Ratio sixty percent. वो कह रहा है हमारा साठ परसेंट की दर से हमने प्रॉफिट कमाया है। अब ये क्या हुआ है कि मैंने ये सब आपके पास था तो आपने इजी फार्मूला लगा के निकाल लिया, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि वो इसमें से कुछ ही फिगर देगा, कभी-कभी क्या वो करता है वो कंट्रीब्यूशन नहीं देगा आपको, फॉर्मूले में कंट्रीब्यूशन है वो नहीं देगा या सेल्स नहीं देगा। तो आपको कैसे फाइंड आउट करनी है मैं बता रहा हूँ, ठीक है। चलते हैं हम अगले पेज पे, ठीक है। देखिए स्टूडेंट, मैं यहाँ करता हूँ PV Ratio, इसका फॉर्मूला क्या होता है, contribution upon sales into hundred. Contribution sir मेरा मोटा मोटा मार्जिन, सेल्स सर मैंने जो साल भर में सेल्स की है। अब क्या होगा कि उसने कहा PV Ratio निकालो और सिर्फ आपको दो ही फिगर दे रखे हैं उसने, ठीक है। कितने फिगर दे रखे हैं उसने, दो ही फिगर दे रखे हैं, ठीक है। उसने कहा वेरिएबल कॉस्ट आपकी जो है वो है पचास हज़ार, ठीक है, और कंट्रीब्यूशन जो है आपका सी है जो है आपका टेन थाउजेंड। अब आपको क्या करना है, अब आपको क्या करना है, PV Ratio निकालना। दो फिगर दे दिए उन्होंने, तो मैं फिर बता दूं आपको, चाहे वो PV Ratio निकालने को दे, चाहे Break even point निकालने को दे, चाहे margin of safety या सेल्स रिक्वायर्ड, ये चारों जब भी दे सबसे पहले आपको इस चार्ट को प्रिपेयर करना है, फिगर नहीं लिखना है। सब क्या है चार्ट का फॉर्मूला हमारा, sir sales minus variable cost upon contribution. Sales में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करेंगे तो कंट्रीब्यूशन आएगा, कंट्रीब्यूशन में से हम फिक्स कॉस्ट माइनस करेंगे तो सर हमारा पीबीआईटी आ जाएगा। इसके बाद आप ना भी माइनस करो तो चल जाएगा, इसके बाद ना भी माइनस करो तो चल जाएगा, इतना भी बहुत है, ठीक है, इतना भी बहुत है, ठीक है। इसके बाद भी आप कर सकते हो, इसके बाद तो बहुत ईजी है सर, पहले आई माइनस करेंगे फिर टी माइनस करेंगे, सिंपल, मैं इतने से ही करता हूँ, ठीक है। अब देखिए कुछ मत करो, जब भी ये चारों पूछे जाए, ये चारों, तो सबसे पहले ये चार्ट प्रिपेयर कर लो और जो फिगर दिया वो लिख लो, जो फिगर यहाँ क्वेश्चन में दिया वो लिख लो। मुझे कंट्रीब्यूशन कितना दिया है, टेन थाउजेंड, वेरिएबल कॉस्ट कितनी दी है, फिफ्टी फाइव थाउजेंड। अब क्या है ना मेरे पास फिक्स कॉस्ट है ना पीबीआईटी है, ठीक है, लेकिन मुझे ज़रूरत क्या है फार्मूले में सर, सिर्फ कंट्रीब्यूशन दे रखा, सेल्स नहीं पता हमें, तो कुछ मत करो। ये टेन थाउजेंड यहाँ आए तो कितने में से फिफ्टी थाउजेंड माइनस हुए तो टेन आ गए, मतलब ये अगर आपके दस हज़ार रुपये आए हैं तो पचास हज़ार में से कितना माइनस, सॉरी पचास हज़ार किस में से माइनस हुए, तो यहाँ, ठीक है, साठ हज़ार में से पचास हज़ार गए तो दस हज़ार आ गए, ठीक है। देखिए ये चार्ट बनाने का सबसे अच्छा फ़ायदा ये है कि आपको जो मिसिंग फिगर होता है एग्जाम में क्या करते हैं वो एक आध फिगर मिस कर देते हैं, फिर आपसे कहते हैं कि ये निकालिए। अब इजी हो गया कंट्रीब्यूशन। अब मैं PV Ratio निकाल लेता हूँ। PV Ratio क्या फॉर्मूला है, contribution, what is contribution, sir मेरा कंट्रीब्यूशन टेन थाउजेंड है, हंड्रेड जो है सर फॉर्मूले में दिया हुआ है, सेल्स मैंने निकाली थी साठ हज़ार रुपये की, ठीक है, एक जीरो से एक जीरो, ये जीरो से ये जीरो, एक दो एक दो, इससे काट देता हूँ मैं, ठीक है। ये ध्यान रखिए स्टूडेंट, ये मैंने फिगर अपने मन से लिए थे तो कुछ पॉइंट में आंसर भी आ सकता है, ठीक है। हम इसको करते हैं, सिक्स से काटते हैं, वन, ठीक है, छः कम छः, फिर सेवनटीन पॉइंट कुछ का आएगा ना, आप कैलकुलेटर से करेंगे तो कुछ ऐसे ही आएगा, ठीक है। हम कैलकुलेटर से करेंगे तो ऐसे ही कुछ आएगा, ठीक है, इसको माइ करेंगे, ठीक है। तो हम इसे, तो सेवनटीन हमारा प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो क्या है, सेवेंटी, सत्रह परसेंट, ठीक है। इसका आप ठीक आंसर निकाल लेना, कैलकुलेटर से निकल जाएगा ना, वो पॉइंट में कुछ आएगा, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब।